नमस्कार फ्रेंड्स, मैं हूं बीके सिंह सर। मैथ्स पढ़ो चैनल पे आप सबका बहुत बहुत स्वागत है। मुझे पूरा विश्वास है कि मेरे प्यारे बच्चे बहुत मेहनत करके पढ़ाई कर रहे होंगे, क्योंकि अब टाइम नज़दीक आ रहा है। सितंबर में भी आप सबका मिड टर्म का पेपर होने वाला होगा, सितंबर का जो हाफ ईयरली पेपर है, और 2020 में तो आप सब मिशन के लिए तैयार होंगे ही होंगे। ठीक है, पिछले संडे को आप सबने मुझे देखा, लाइव देखा ब्राइट ड्यूटी पे, बहुत मजा आया। काफ़ी सारे बच्चे जुड़े हुए थे। मुझे पूरा विश्वास है कि मेरे चैनल के भी बहुत सारे बच्चे वहाँ पर थे। इस संडे को भी मैं 4:45 में आप सबके साथ आ रहा हूं और डेढ़ घंटे का एक्सक्लूसिव सेशन होगा और अच्छे और इंटरेस्टिंग क्वेश्चंस लेकर आएंगे क्विज के फॉर्मेट में। बाकी आप सबको मैं कॉन्सेप्ट भी समझाने की कोशिश करूंगा। चलिए, आज मैं दो क्वेश्चन लेकर आया हूं, क्वेश्चन नंबर इलेवेंथ और क्वेश्चन नंबर ट्वेल्थ। बाकी आप अपनी क्वेरीज भी पूछ सकते हैं मेरे मैथ्स पढ़ो के चैनल पे। बाकी टेलीग्राम पे भी मैं अब आ चुका हूँ, टेलीग्राम पे आप जाएं और मैथ्स पढ़ो नाम से आप सर्च करें तो आपको मैथ्स पढ़ो चैनल, यही आपको जो मैथ्स पढ़ो का जो येलो कलर का जो आपका जो लोगो है, ये लोगो आपको दिख जाएगा और वहाँ भी आप मुझे ज्वाइन कर सकते हैं। वहाँ पे अपनी आप क्वेरीज भी पूछ सकते हैं। पूरी कोशिश करूँगा कि अगला जब वीडियो लेकर आऊँ तो उन क्वेरीज का मैं आंसर आप सबके साथ कर पाऊँ। बाकी बहुत बच्चों के क्वेरीज आ रहे हैं और मैथ्स पढ़ो चैनल को जरूर प्ले स्टोर पर जाएँ, जैसा कि स्क्रीन पर लिखा हुआ है, जाकर उसे इंस्टॉल कर ले और अपना डिटेल्स को फटाफट भरें। एक से डेढ़ हज़ार बच्चे वहाँ पे मेरे साथ अभी जुड़ चुके हैं। चलिए अब स्टार्ट करते हैं। आज का जो हायर ऑर्डर क्वेश्चन नंबर जो है दैट इज इलेवेंथ की बात करते हैं। तो ग्यारहवां क्वेश्चन हमारे पास क्या है, कह रहे हैं कि if sine square, if one plus sine square theta हमारे पास दे रखा है कि one plus sine square theta जो है वो three sine theta into cos theta है। बहुत बढ़िया क्वेश्चन है। तो कह रहे हैं कि टेन थीटा का वैल्यू क्या होगा, वन होगा और वन बाई टू होगा। ये दो चीजें आपको प्रूव करना है। देखिए यहाँ पे टेन थीटा है तो सबसे पहले हमें ध्यान में रखना है कि साइन स्क्वायर थीटा और साइन थीटा कॉस थीटा को हम टेन के फॉर्म में कन्वर्ट कैसे करें। देखिए तो sine square theta divided by अगर कॉस स्क्वायर थीटा हो जाए तो ये टेन स्क्वायर थीटा बन जाएगा। और राइट हैंड साइड में देखते हैं कि sine theta into cos theta, उसे भी अगर हम कॉस स्क्वायर थीटा से डिवाइड करें तो कॉस कॉस कट करके sine by cos that means की टेन के बराबर आ जाएगा। अब टर्म्स की क्या करेंगे, शिफ्टिंग करके फिर हम टेन थीटा की वैल्यू को फाइंड करने की कोशिश करेंगे। लेकिन ध्यान रखिएगा यहाँ पर टेन थीटा के दो वैल्यू गिवन है, वन और वन बाई टू दोनों में, ठीक है, वन होगा या वन बाई टू होगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। अब क्या करेंगे, डिवाइडिंग बोथ साइड पे हम क्या करते हैं, कॉस स्क्वायर थीटा कर लेते हैं, राइट। तो यहाँ आपके पास आएगा one plus sine square theta upon cos square theta आएगा and this equals to three sine theta into cos theta upon क्या आएगा, कॉस स्क्वायर थीटा होगा। आप हमारे प्लेलिस्ट में जाएंगे तो सारे हायर ऑर्डर के क्वेश्चन आपको एक ही साथ मिल जाएंगे सीक्वेंस में। तो इधर उधर ढूंढने से बेटर है कि आप प्लेलिस्ट में जाकर के सारे क्वेश्चंस को आप ढूंढते रहिए, ठीक है। अब चलिए यहाँ पर आ गया one upon cos square theta और यहाँ पे आएगा sine square theta upon cos square theta आएगा, ठीक है। इस कॉस से एक, एक कॉस का पार्ट कट गया, दैट मीन्स कि थ्री मल्टीप्लाई इस साइन थीटा अपॉन क्या आ गया, कॉस थीटा आ गया। अब अगर हम आगे इसे स्टार्ट करते हैं तो देखिए one upon cos square theta जो होता है वो सेक स्क्वायर थीटा के बराबर होता है।
और sine square theta upon cos square theta जो होगा वो टेन स्क्वायर थीटा होगा और sine theta by cos theta tan theta होता है तो ये थ्री टेन थीटा के बराबर होगा। ठीक है, यह आपके पास आ गया। अब हमारे पास टेन और टेन तो हो गया, अब सेक स्क्वायर थीटा का, तो सेक स्क्वायर थीटा जो होता है that equals to tan square theta plus one के बराबर होता है। तो tan square theta plus one और यहाँ पे आ गया tan square theta equals to three tan theta आ गया, राइट। अब चले यहाँ पे दो बार आ गया, that means कि टू टेन स्क्वायर थीटा इधर से लाएंगे तो minus three tan theta and plus one equals to zero. यह आपको अब कहीं ना कहीं क्वाड्रेटिक के फॉर्मेट में दिख रहा होगा। अगर आप टेन थीटा को एक्स मान लें तो two x square minus three x plus one के फॉर्मेट पे आ गया, that means कि क्वाड्रेटिक के फॉर्म पे आ गया। तो इसके हम मिडिल टर्म को क्या करेंगे, स्प्लिट कर देंगे, नहीं, that means कि टू टेन स्क्वायर थीटा और माइनस यहाँ पे क्या करेंगे टू टेन थीटा और minus tan theta plus one करेंगे, that equals to zero. तो आप दोनों को हम क्या करेंगे, टू टेन थीटा कॉमन ले लेंगे, तो यहाँ पे आएगा टेन थीटा माइनस वन और माइनस वन कॉमन ले लेंगे तो tan theta minus one equals to क्या होगा, जीरो होगा। ठीक है, अब यहाँ आपके पास आ गया two tan theta minus one और एक आ गया tan theta minus one equals to zero, right. अब इससे जब आगे हम सॉल्व करेंगे तो two tan theta minus one equals to zero और जो दूसरा पार्ट है वो tan theta, tan theta minus one equals to zero होगा। इसका मतलब हो गया कि टेन थीटा जो होगा वो वन बाई टू होगा और यहाँ पे टेन थीटा का जो वैल्यू होगा वन होगा। यही पार्ट हमें प्रूव करना है। तो बहुत एक स्टैंडर्ड क्वेश्चन था जो एनसीईआरटी एग्जाम्पलर का पार्ट था कि one plus sine square theta अगर three sine theta into cos theta के बराबर हो तो टेन थीटा का वैल्यू क्या होगा, वन होगा या वन बाई टू के बराबर होगा। देखा आपने, तो ऐसे क्वेश्चंस की भी प्रैक्टिस करना है। अगर आपने अपना टारगेट 2020 में 100 नंबर लाने का अगर आपने सेट किया है तो ऐसे क्वेश्चन आपको पढ़ने पड़ेंगे। और बाकी डिसहार्टन होने की कोई ज़रूरत नहीं, अगर आपके मार्क्स कम भी आ रहे हैं तो मुझे फॉलो करते रहें, ब्राइट ट्यूटी पे फॉलो करते हैं, लाइव सेशन को देखते रहें। बाकी बहुत कुछ मैं अपने मैथ्स पढ़ो ऐप पे भी लाने वाला हूँ। आप ऐप का काम करीब करीब फाइनल हो चुका है, ठीक है, एक हफ्ते दस दिन में बिल्कुल फाइनलाइज हो जाएगा, तो सारे कंटेंट भी आपको वहाँ पे मिलने शुरू हो जाएंगे। तो यह था question number eleven. Now we are coming to question number twelfth की बात करते हैं। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्थ एक बहुत स्टैंडर्ड क्वेश्चन है, स्टैंडर्ड लेवल का क्वेश्चन है, तो ध्यान रखिए करें कि sine theta plus two cos theta अगर वन के बराबर है तो two sine theta minus cos theta जो होगा किसके बराबर होगा, टू के बराबर होगा। ये कैसे अभी प्रूव करना है, तो ऐसा मैंने एक आपको एक कंडीशन करवाया भी था पिछले अपने वीडियोस में। देखिए तो sine theta plus two cos theta बताया था ना, इसका होल स्क्वायर कर दो आप, और जो दूसरा जो प्रूव करने के लिए दे रखा है इसका टेक्निक बताया था आपको, उनका होल स्क्वायर कर दो। That means कि two sine theta minus cos theta का होल स्क्वायर कर देंगे हम, ठीक है। अब इनकी वैल्यूज को निकालेंगे, जो दे रखा है और जो फाइंड करना है दोनों का स्क्वायर कर देंगे। तो यहाँ आपके पास आएगा साइन स्क्वायर थीटा प्लस आ जाएगा four cos square theta एंड प्लस क्या आएगा, four sine theta into cos theta आएगा। अगर इसे हम ए प्लस बी के होल स्क्वायर पे ब्रेक करते हैं तो यहाँ पे देखिए four sine square theta and plus आ गया cos square theta minus four sine theta into cos theta के फॉर्मेट में आ जाएगा, राइट। अब हम क्या करेंगे, देखिए साइन स्क्वायर थीटा वाले टर्म को और कॉस स्क्वायर थीटा वाले टर्म को हम एक साथ रखेंगे, तो यहाँ आ गया साइन स्क्वायर थीटा प्लस आ गया कॉस स्क्वायर थीटा, ये दोनों पार्ट आपके कट जाएंगे और यहाँ पे फोर आपके पास sine square theta and plus four क्या आ गया, कॉस स्क्वायर थीटा आ गया। अब इन दोनों का sine square theta plus cos square theta का वैल्यू वन हो गया एंड प्लस फोर ब्रैकेट में क्या बचेगा, sine square theta plus cos square theta वहाँ भी वन होता है, तो दैट इक्वल्स टू फाइव के बराबर आ गया। किसके बराबर आ गया, फाइव के बराबर आ गया। तो फाइव के बराबर किसका वैल्यू आया भाई, तो फाइव के बराबर sine theta plus two cos theta का whole square and plus two sine theta sine theta minus cos theta का होल स्क्वायर का वैल्यू आया, कितना आया, पाँच के बराबर आ गया। अब sine theta plus two cos theta देख लीजिए आपके पास वन के बराबर दे रखा है, क्या है, वन के बराबर दे रखा है। That means कि ये वन का स्क्वायर हो जाएगा, है ना, sine theta plus two cos theta one है ना, तो इसकी वन की वैल्यू को पुट कर देंगे तो वन का स्क्वायर प्लस क्या हो गया, ये two sine theta and minus cos theta जो होगा का स्क्वायर इक्वल्स टू फाइव हो जाएगा। That means कि two sine theta and minus cos theta जो होगा इसका स्क्वायर जो होगा फाइव माइनस वन फोर के बराबर हो जाएगा। अब जब यहाँ से रूट जाएगा that means कि two sine theta and minus cos theta जो होगा वो प्लस माइनस टू के बराबर होगा। That mean इससे आप स्क्वायर रूट अंडर फोर करेंगे, ठीक है, तो that will be equal to क्या होगा, प्लस माइनस टू, यहाँ पे प्लस माइनस टू से करेक्शन कर लीजिएगा, ठीक है। यूजुअली थीटा में हमें ध्यान रखिएगा माइनस वाले वैल्यूज को हम जीरो से नाइन्टी डिग्री तक का ही हम केस करते हैं, ठीक है, अभी Class-10 में, बाकी आप फर्दर तो उसके बाद तो बहुत सारे आप थीटा के बड़े बड़े वैल्यूज भी आप निकालना स्टार्ट कर देंगे। तो that means कि two sine theta minus cos theta जो होगा that will be equal to plus minus two के बराबर होगा। चलिए, ये दो आज के क्लास में ये दो हायर ऑर्डर के क्वेश्चन थे, क्वेश्चन नंबर इलेवेंथ और क्वेश्चन नंबर ट्वेल्थ। इस तरीके से एनसीईआरटी एग्जाम्पलर के टोटल मैंने आपको बारह क्वेश्चंस करवा दिए हैं, ट्वेल्व क्वेश्चंस करवा दिए हैं। तो ये सारे क्वेश्चंस आपसे रिक्वेस्ट है कि जरूर प्रैक्टिस करते रहिएगा, बहुत काम आएगा। यह क्वेश्चन जो आज करवाया ये तीन तीन नंबर के थ्री थ्री मार्क्स के क्वेश्चंस आपके बोर्ड एग्जाम्स दो हज़ार बीस में पूछे जा सकते हैं, या आपके प्री बोर्ड में भी आ सकते हैं, या अपकमिंग जो सितंबर में पेपर होता है और उस पेपर में भी पूछे जा सकते हैं। तो सबसे पहला काम क्या करें, मैथ्स पढ़ो, जाइए गूगल प्ले स्टोर पे, उसे आप क्या कीजिए इंस्टॉल कीजिए, अपने डिटेल्स को फिलअप कीजिए और अपना नाम को जरूर आप जा करके वहाँ पे रजिस्टर करवाएं, क्योंकि बहुत सारे बच्चों की एंट्री वहाँ पे आ चुकी है। मैंने आप सबको कहा था कि पाँच हज़ार के बाद हम एंट्री नहीं लेंगे। दूसरा आपका जो इंपॉर्टेंट जो सर्कुलर है कि आप संडे को 4:45 मेरे साथ आप सब ब्राइट ड्यूटी पे जुड़ेंगे और ब्राइट ड्यूटी पे आइए, ट्रिग्नोमेट्री का इसी का पार्ट आगे करवाऊंगा और 10 से 12 क्वेश्चंस भी हम क्विज के फॉर्म में करेंगे और कॉन्सेप्ट भी साथ में बताऊंगा। तो I hope कि आप बहुत एंजॉय करेंगे। 4:45 पे संडे को आप सबका इंतजार रहेगा। हो सकता है संडे के पहले मैं भी एक दो वीडियो और भी आपके साथ डालूं जो सैटरडे को, that means कि कल आप सबके डालूंगा, ठीक है। गॉड ब्लेस you all. खूब मेहनत करते रहिए, खूब पढ़ाई करते रहिए, ठीक है, कोई कसर मत छोड़िए, क्योंकि लाइफ में बोर्ड एग्जाम्स का पेपर आपको एक ही बार देना है। 100 बार अगर आपके मार्कशीट में रिफ्लेक्ट होना और शुरू हो जाएगा अगर मार्च वाले पेपर के बाद जब रिजल्ट निकलता है तो सारी ज़िंदगी आपके पास वो रहेगा। एक रहेगा कि भाई मैं पहले अपने ज़िंदगी के पहले बोर्ड पेपर में मैं 100 में 100 नंबर मैथ्स में लेकर के आऊँ। और बीके सिंह सर का हमेशा आप सबके साथ साथ रहेगा और आप सबको मैं प्रॉमिस करवाता हूँ कि बिल्कुल मैं कोई कसर अपने लेवल पर नहीं छोड़ूंगा, पूरी एनर्जी लगा दूंगा, एरी चोटी की जोड़ आप सबके साथ लगा दूंगा ताकि आप सब 100 में 100 नंबर 2020 के पेपर में ला सकें। Thank you so much again.